अभी मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें एक साथी ने सवाल पूछा था कि सर क्या पैसा ही सभी समस्याओं की जड़ है? तो उसमें मैंने बताने की कोशिश की, नहीं ऐसा नहीं है। तो काफी कमेंट आए, कई लोगों के कमेंट यूट्यूब पर भी आए, फेसबुक पर भी आए, इंस्टाग्राम पर भी आए। कुछ एक दो लोगों के कमेंट देखकर लगा, उन्होंने कहा कि सर क्या कभी पैसा समस्या नहीं बनता? कोई तो ऐसी स्थिति होगी जब पैसा समस्या बन जाता है, जब पैसा ही आफत बन जाता है। मुझे लगा इस पर बात रखनी चाहिए कि कब पैसा दिक्कत कर सकता है। वैसे तो पैसा बुरी चीज नहीं है, लेकिन पैसा कब दिक्कत कर सकता है? सबसे पहली जगह वो है जब आप पैसे के नियमों को नहीं जानेंगे, तब पैसा आपके लिए दिक्कत पैदा कर देगा। जी हाँ, पैसे के फिक्स नियम है, पैसा कैसे आता है उसके नियम है, पैसा कैसे चला जाता है उसके नियम है, पैसे की इन्वेस्टमेंट करते समय क्या ध्यान रखना है उसके नियम है, पैसे की इन्वेस्टमेंट पर कितना रिटर्न होना चाहिए, कितना रिटर्न आए तो वो जरूरत से ज्यादा माना जाता है, कब पैसा आपका रिस्क में चला जाता है, ये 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 सब चीजें जानने की हैं। अगर आप पैसे के नियमों को नहीं जानेंगे, पैसा कैसे बढ़ रहा है, पैसा कब घटता है, कब पैसे की वैल्यू कम हो जाती है, कब पैसा समाप्त हो जाता है, कहां पैसा इन्वेस्ट करना है, किसे देना है, किसे नहीं देना है, कितना इन्वेस्ट करना है, इन नियमों को नहीं जानेंगे तो पैसा आपके लिए दुविधा बनेगा, पैसा आपके लिए समस्या बन जाएगा। ये पहली चीज है, पैसा समस्या कब बन जाता है। दूसरा, जब आपको अपने पैसे की रक्षा करनी नहीं आती, क्योंकि पैसा आने के बाद बहुत सारे गिद्ध मंडराना शुरू कर देंगे। जैसे गिद्ध मांस को देखकर मंडराना शुरू कर देते हैं, उन्हें पता चल जाएगा आपके हाव भाव से, आपकी बॉडी लैंग्वेज से, आपके खर्चे से, और कई बार तो व्यक्ति खुद भी अपनी शो ऑफ करना शुरू कर देता है, अपनी बातें बड़ी बड़ी करना शुरू कर देता है, दिखावा करना शुरू कर देता है। गिद्धों को पता चल जाएगा इसके पास पैसा आ गया, और फिर वो वो आपको नोचने का काम करेंगे। अगर आपको अपने पैसे की रक्षा करनी नहीं आती होगी तो आपको यह भी सीखना पड़ेगा, जो अमीर लोगों को पता है, दुनिया के हर अमीर इंसान को कुछ आता हो या ना आता हो, अगर वो अमीर है और अमीरी मेंटेन किए है तो समझ लेना उसे पैसे के नियम आते हैं, उसे अपने पैसे की रक्षा करनी आती है। पैसे को बचाना पड़ेगा ऐसे गिद्धों से, ऐसी लुभावनी स्कीमों से, ऐसे लोगों से जो आपके पैसे पर गलत निगाह रखते हैं। अगर आप अपने पैसे की रक्षा नहीं कर पा रहे हैं ऐसी योजनाओं से, ऐसे लोगों से, ऐसी परिस्थितियों से, तो ये पैसा आपके लिए समस्या बन सकता है, पैसा आफत बन सकता है। और कई बार इतनी बड़ी आफत बन जाता है पैसा कि पैसा उतना होता भी नहीं और लोग उससे ज्यादा पैसा मांग लेते हैं। फिर फिर व्यक्ति को लगता है मेरे पास तो इतना पैसा नहीं था, मेरे पास, मेरे साथ ये हादसा कैसे हो गया, मेरे इसको उठा लिया गया, मेरे उसको उठा लिया गया, ये किडनैपिंग हो गई, ये हो गया, वो हो गया, मुझसे तो रंगदारी मांग ली गई, मैं तो इतना बड़ा आदमी नहीं हूं। तब उसे एहसास होता है कि उसने गलती कर दी, अब पैसा उसके लिए समस्या बन गया। तीसरा, अगर आप पैसे का दुरुपयोग करने लगते हैं, सदुपयोग नहीं करते हैं। बहुत सारे लोग पैसा आने के बाद दूसरों पर रौब दिखाना शुरू कर देते हैं, पैसे को अनाप शनाप जगह लगाना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उन्हें पैसे के नियम नहीं मालूम है और उन्हें लगता है अमीर लोग ऐसे ही करते होंगे, बड़ी लग्जरी गाड़ी ले लेंगे, लग्जरी घर बना लेंगे, घूमना फिरना शुरू कर देंगे, बड़े रिजॉर्ट में जाएंगे, बड़ी बड़ी पार्टियां करना शुरू कर देंगे। वो समझ ही नहीं पाते कि आपके पास जो लिमिटेड अमाउंट है, जिन लोगों से आप कंपेयर कर रहे हैं उनके पास इतना इससे ज्यादा एक्स्ट्रा पड़ा रहता है जितनी आपकी टोटल नेटवर्थ है। हैं बड़े बड़े अमीरों ने अगर हजार करोड़ रुपए अपने बेटे अपनी बेटी की शादी में लगा दिए तो उनकी वर्थ कितनी है? एक लाख करोड़ की। अब सोचिए आपके पास एक लाख रुपए हो और आप हजार रुपए पार्टी में, बच्चों की शादी में यहां वहां एंजॉय करें तो कोई बुरा मानेगा? नहीं मानेगा। लेकिन अगर आपके पास एक लाख हो और आप दस लाख करें तो, तो यही तो कर रहे हैं ना लोग, कर्जा लेकर के भी, यहां से भी वहां से भी। अब पैसा था, अपने पैसे को गलत जगह लगा दिया, गड्ढे में डाल दिया, पैसे को ऐसी जगह लगा दिया जहां से रिटर्न नहीं आने वाला, पैसा डूब जाएगा, पैसे की रक्षा नहीं करी, पैसे को सही इन्वेस्टमेंट नहीं करा, पैसे के नियम नहीं सीखे, पैसा आता कब है जाता कब है नहीं जाना, ये पैसा समस्या बन गया। अब अब क्या होगा, पैसा तो था लेकिन पैसा आफत बन गया। मैं जानता हूं, आप भी जानते होंगे बहुत सारे लोगों को अपने कद से ज्यादा बड़ी चीज में इन्वेस्टमेंट कर दिया। पैसा था, पांच करोड़ रुपए थे, पचास करोड़ रुपए का काम करने चले गए, समझा ही नहीं कि अगर नहीं हुआ तो क्या होगा, वो पांच करोड़ भी चला गया और वो काम भी नहीं हुआ और आज सड़क पर आ गए साहब, उनका घर चला गया, उनकी गाड़ियां चली गई, उनके दफ्तर चले गए और आज आज वो किराए के मकानों में रह रहे हैं जिनके पास पांच पांच दस दस करोड़ रुपए थे। वो वो गलती हो गई, क्यों? क्योंकि समझ नहीं पाए, सही जगह पर सही निर्णय नहीं ले पाए। पैसे के बारे में सतर्क रहने की जरूरत है साहब। पैसे वाला होना शेर की सवारी करने की तरह है। अगर थोड़ा सा भी कान ढीले छोड़ेंगे ये शेर आपको खा जाएगा साहब, ये पैसे आपको खा जाएगा, ये पैसा ही आपकी बर्बादी का कारण बन जाएगा। अगर आप पैसे को गलत जगह इन्वेस्ट करेंगे, पैसे का दुरुपयोग करने लगेंगे, पैसे से अय्याशी करने लगेंगे, पैसे की कद्र करनी छोड़ देंगे, क्योंकि जिन लोगों ने भी पैसे की कद्र करनी छोड़ी, पैसे ने भी उनकी कद्र करनी छोड़ दी और पैसा उनसे दूर चला गया और वो वापस अमीर से गरीब हो गए। अगर आप चाहते हैं कि आप अमीर से गरीब ना बने, अमीरी हासिल करें और अमीरी मेंटेन करें, तो इन बातों का ध्यान रखिए, वरना पैसा आपके लिए समस्या बन सकता है। आप भी ध्यान रखिए और अपने बच्चों को भी बताइए, क्योंकि आने वाली पीढ़ी का जरूर ध्यान रखना है। अगर आपने आने वाली पीढ़ी को सही संस्कार दे दिए, सही समय पर सही नियम सिखा दिए, सही समय पर उन्हें गाइडेंस मिल गया, सही समय पर उन्हें मनी मैनेजमेंट पता चल गया, सही समय पर उन्होंने पैसे की कद्र करनी सीख ली, तो वो अमीर बनेंगे और वो अमीरी मेंटेन कर पाएंगे और आपकी आने वाली पीढ़ी सुधर जाएगी। वरना आप भी गरीबी में जीवन जीते रहेंगे और पैसा आने के बाद भी गरीब हो सकते हैं, पैसा समस्या बन जाएगा, पैसा आफत बन जाएगा आपके लिए, आपके परिवार के लिए, आपके बच्चों के लिए आफत बन जाएगा। ऐसा ना होने दे, पैसे के नियमों को जाने, खुद भी जाने और बच्चों को भी सिखाएं।